Hi, I am Sushmita Banerjee. समय का इम्पोर्टेंस तो सबको पता ही है, पर समय को यूज़ कैसे करना है, डिवाइड कैसे करना है, ये सबको नहीं पता। तो आपकी प्रॉब्लम का सल्यूशन मैं लाई हूँ सिर्फ आपके लिए। आज मैं आपको बताऊंगी कि पूरे दिन में आपको कौन सा काम पहले करना चाहिए और कौन सा बाद में। तो video से जुड़े रहिए। पिछली बार मैंने video बनाई थी कुछ खाने के ऊपर जिससे आपका मेमोरी पावर बढ़ जाएगा। तो अगर आप अपना मेमोरी पावर बढ़ाना चाहते हो तो वो video जाके ज़रूर देखना। तो चलिए फिर आज का video स्टार्ट करते हैं। Number one, the most important work. जब आप अपना दिन शुरू कर रहे हो तो सबसे पहले आपको वो काम करना चाहिए जो कि आपके लिए सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। मतलब जो आपके लाइफ का गोल है आपको उससे जुड़ी काम करना चाहिए। जैसे कि अगर आपका गोल कोई कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम क्रैक करना है तो आपको सबसे पहले उसकी प्रिपरेशन करना चाहिए। नंबर टू, इमरजेंसी वर्क। अगर आपका मोस्ट इम्पॉर्टेंट काम ख़त्म हो गया हो तो अब आपको वो करना है जो आपके लिए उतना इम्पॉर्टेंट नहीं है पर जिसकी आपको इमरजेंसी है। जैसे कि अगर आपको असाइनमेंट सबमिट करना हो तो उसका फिक्स्ड डेट है, मतलब कि ये आपके लिए एक इमरजेंसी वर्क है। नंबर थ्री, your passion. अभी आप वो कर सकते हो जो करने में आपको बहुत मज़ा आता है। जैसे कि अगर आप म्यूज़िक को लेके बहुत पैशनेट हो तो अभी आप वो प्रैक्टिस करो। नंबर फोर, हेल्पिंग हैंड। जब खुद का सारा काम ख़त्म हो गया हो तो अब आप दूसरों के लिए हेल्पिंग हैंड बन जाओ। जैसे कि आप अपनी फैमिली, फ्रेंड्स, पड़ोसी या चाहो तो अनजान लोगों की भी मदद कर सकते हो। Number five, entertainment, entertainment, entertainment. इसके बिना तो लाइफ अधूरी है। अगर आप पूरा दिन बस काम ही करते रहो तो वो बहुत बोरिंग हो जाएगा। तो आखिर का टाइम आप इसके लिए बचा के रखो। तो दोस्तों, मैंने आपको एक अच्छा सा रूटीन बता दिया। I hope आपको हेल्पफुल लगी हो। क्या करे क्या ना करे, अब ऐसा कंफ्यूजन नहीं रहेगा। तो समय को अच्छे से डिवाइड करो, फिर बाद में पछताना नहीं पड़ेगा। video अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक, कमेंट, शेयर और SUBSCRIBE कर देना। उससे मुझे video बनाने में मोटिवेशन मिलती है। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट Tuesday को। तब तक के लिए good bye and divide your time.